हलो बच्चों, बच्चों कल हमने निभन्द लिखा दिपावली पर, है ना अपने कॉपे में लिखा ना संधर अप्ष्रों बे मैंने देखा उसिंछ बच्चों ले मुझे पीडिये ब़ी बेजबा आज हम महात्मा गांधी बडिबंद दिखे लेए, ही कि इस पर लिखेंग महात्मा गांधी पर राष्टपिदा महात्मा गांधी जिनने हम बापू के नाम से भी जानते हैं जानते हैं ना दो अक्टूबर को जिनका जिन्म्रती नाता है गांधी जयनती हम बनाते हैं ना उन्हीं के उपर आज हम निवन्द लिखें ठीके? Now take order copies और सुन्दर राइडिंग में लिखना है नाम स्टार्ट करते हैं सिपहले उपर हैडिंग डाल दीजिए और सुन्दर अक्ष्रम में लिखना है पाहत्मा गांधी का जन दो अक्टूबर अट्रासो अनिसित्पर में 1869 में गुजराद के के पोरबंगर में हुआ गुजराद के पोरबंगर में हुआ महात्मा गांधी का जन्म दो अक्टूबर 1869 को महात्मा गांधी का पुरा राँ महात्मा गांगी का पुरा नाम मोहन्दास करप्चत गांगी थाख Iki pisak na गांगी ताः गांगी थाख गांगी ऐ 돌아 गांगी ता गांगी ओुरा गजता हर ग' मिह था गांगी Express कुद्ली बाई थाउ माता काना कुद्ली बाई थाउ महात्मा गार्गी जिने महात्मा गार्गी जिने साम गी जिने देश को आजाप कराने八 महात्मा गार्गी जिने महात्मा कार्गी जिने महात्मा गांधी का जन्म 2 अप्टूबर 1869 में गुजरात के पोर बंदर में हुआ महात्मा गांधी का पूरा नाम मोहंदास करमचन गांधी था इनके पिता का नाम करमचन गांधी और माता का नाम कुतलीबाई था महत्मा गांधी जी ने देश को आजाद कराने में महत्वुर योगदान दिया गांधी जी ने इंग्लेंड से वकालात की परफाई पूरी की इसके बार रुखिये गांधी जी सदेव सदेव सथ्के और अहिंसा के नेमों का पालन करते थे गांधी जी सदेव सथ्के और अहिंसा के नेमों का पालन करते थे गांधी जी सदेव सदेव सथ्के और अहिंसा के नेमों का पालन करते थे इसके बार रुखिये गांधी जी बच्चों से बहुत प्यार करते थे प्यार से सभी उन्हें बापू कहते थे प्यार से सभी उन्हें बापू कहते थे गांधी जी ने जीवन भर राष्ट की उन्हें के लिए बार रुखिया उन्हें राष्ट की पिता के नाम से जाना जाता है या उन्हें राष्ट की उपाधी दी गई गांधी जी की रिप्रियू तीस जन्वरी उनीस सो अटारीस में मुई नैंटी पोटी एक में गांधी जी के महतुकोर योगदान को देश सबेर याद करता रणेगा बरता रणेगा ठीक है अच्छा तो ये पूरा कम्प्लीट हुआ निबत ये भुक में नहीं दिया गया है इसे मैंने लिख्वाया है तो आपको अपनी कॉपी में लिखना है ठीक है और याद भी करना है पहले हुने इतलिया उसके बाद ये लिखना है कानी जी बच्चों से बहुत प्यार करते थे प्यार से सभी उन्हें बाबू कहते थे कानी जी ने जीवन भर राष्ट की उन्नती के लिए कार दिया उन्हें राष्ट पिता की उबाद ही दी गई कानी जी की म्रत्यू इस जन्वरी 1948 में हुई कानी जी के महत्वुन योगदान को देश सदे व्याद करता रहेगा है ना ठीक है तो ये निभन्द आपको अपनी कॉपी में लिखना है सुन्दर अप्षिन तो दो निभन्द हमने लिख लिए एक कल हमने दिपावली का लिखा था और आज हमने महत्मा गांधी को लिखा है करता है